अज़ आप लेकर आचुकी हूं एक कलेक्टिव रीडिंग जिसका टॉपिक रहने वाला है कि कल रात वह आपको लेकर क्या सोच रहे थे यानि आपके परसन कल रात आपके लिए क्या फील कर रहे थे कैसा महसूस कर रहे थे क्या उनकी सोच थी हमें जानने की कोशिश करेंगी रीडिंग जेंडरल है कलेक्टिव है तो हो सकता है कि आपके साथ accurately resonate करे हो सकता है सिर्फ कुछ percent resonate करे यह possible है कि ना भी resonate करे हो सकता है ना करे तो आपको open minded होकर यह reading सुननी है क्योंकि यह general और collective reading है सभी के लिए messages आएंगे तो हो सकता है कुछ आपके साथ match करें कुछ ना करें और यह reading सभी zodiac science के लिए है हर उम्र के विक्ति के लिए है timeless है आप जब भी इस वीडियो तक पहुँचेंगे यह है आपके साथ तभी resonate करेगा फिर चाहें आप इस वीडियो तक कितने भी समय बात क्यों न पहुँचे हो ओके वीवर्स अगर आप dream tarot चैनल पर पहली बार आए हैं आपने अब तक subscribe नहीं किया तो मैं आप से request करना चाहूंगी subscribe जरूर करें और बन जाए हमारी छोटी सी family का हिस्सा मैं personal reading नहीं देती हूँ इस बात का ध्यान रखें और comments में दिये हुए किसी भी contact detail का विश्वास न करें ओके और अगर आप इस reading तक message आपको जब मिलना होता है वो तभी मिलता है आईए चलिए देखते हैं viewers कि कल रात वह आपको लेकर क्या सूच रहे थे क्या थे उनकी feelings क्या थे उनके thoughts कल रात आपको लेकर I need one by one I'm sorry page of cups is the first card page of cups and then we have six of pentacles queen of pentacles the chariot I need one card the chariot here we have one card the moon card okay I hope ये cards visible है आपको तो कल रात वहें कैसा महसूस कर रहे थे आपको लेकर देखे वेवर्स यहाँ पर एक चीज तो है कि आपके परसनल परसन जो है परसनल आपके परसन जो है वो बहुत जादा राशनल इंसान है वो फीमेल हैं मेल हैं जो भी हैं हमेशे अपने दिमाग की सुनने वाले इंसान बहुत लॉजिक से चलने वाले और बहुत समझदारी से सब चीजे करना चाहते हैं मिच्वरिटी से, सेंसिबिलिटी से और साथ ही साथ बहुत प्राक्टिकल मतलब बहुत जादा भागनाओं में बहना बहुत जादा इमोशन्स के बारे में सोचना उनको ऐसा लगता है कि immature हो जाता है या बहुत जादा भावनाओं में बहना उन्हें नहीं पसंद है ये कह सकते हैं तो थोड़े प्राक्टिकल है या फिर ऐसा है कि अंदर से कितने भी इमोशनल है ये deep down कितने भी इमोशनल है लेकिन जितना दिखाते हैं जितना शो करते हैं जैसा पोट्रे करते हैं वो ऐसा ही दिखाते हैं जैसे वो प्राक्टिकल हैं और बहुत प्राक्टिकली सोचते हैं बहुत राशनली सोचते हैं तो कल रात वीवर्स कुछ ऐसा सोच रहे थे कि जैसे इन्हें आपके पास आना हो, मुझे नहीं पता यह आप से कितना दूर है, या फिर यह emotional gap आ चुका है, जरूरी नहीं है कि physical gap हो, लेकिन हाँ, geographical gap, physical gap हो सकता है, आप लोग अलग अलग cities, country, state में हो सकते हैं, अगर नहीं है तो यह कुछ ऐसा emotional gap आ गया है, जिसकी वज़े से यह कल रात भी, कल रात भी आपके तरफ आना चाह रहे थे, क्योंकि chariot का card है, movement का card है, they wanted to move towards you, आपकी तरफ बढ़ना चाहते थे, लेकिन यहाँ पर ऐसा लगता है कि, सिर्फ इन्होंने अपने emotions को छुपा लिया, control कर लि इन्होर से षिवलगे pessimism, वीवर्ट से इस बारे में भी सोच रहे हो सकते हैं, कि आप लोगों के बीच अब exchange कम हो गया है, ये इस बारे में सोच रहे थे, कि आप लोगों के बीच जो एक्सचेंज है, यानि कि जब हम all the solutions कर T. से एपकि अफ-ज़ Contrant, बाते करते हैं, तो द अच्छा एक्सचेंज होता है लेकिन यहाँ पर उन्हें ऐसा महिसूस हुआ कल राज जैसे आप लोगों का एक्सचेंज अब बहुत कम हो गया है यह बिलकुल खत्म हो गया है येस साथ ही साथ आपके बारे में सोचकर लगा जैसे वीवर्स आपको इतना फर्क नहीं पड़ा मतलब यह एक्सचेंज अगर बंद हो गया है या कम हो गया है आप लोगों के बीच अगर गैप आ गया है और एकुल गिवें टेक नहीं है यह नहीं कि दिसच बैलन्स हो गया वीवेर्स आप लगों के बीच एफर्ट लेने में आटेंशन देने में या motivate करने में एक वेक्ती ने efforts लिये जादा और उस वक्त जो दूसरा person है उसने effort नहीं लिये तो या तो यह हो सकता है viewers आप effort ले चुके जितने आपको efforts लेने थे जितना आपको try करना था you already did that तो अब यहाँ पर आपना एक stable energy में आ रहे हो मुझे लगता है अपनी ही position को hold कर रहे हो अपनी ही power को hold कर रहे हो अपनी ही self respect में operate कर रहे हो and now you are not affected a lot ऐसा नहीं दिखता है कि अब आप बहुत ज़्यादा affected है ऐसा लगता है आप अपनी energy maintain करके चल रहे हैं अपनी mental peace maintain करके चल रहे हैं और stability कहीं ना कहीं आपको लगता है कि जतना जरूरी था या जितना पर्याप्त था required उतना आपने किया चाहें वो efforts की बात है या किसी और चीज की लेकिन तब भी यह जो disbalance create हुआ आप लोगों के बीच वो ठीक नहीं हो पाया तो फिर आपने इस बारे में सोचना ही बंद कर दिया तो जिस तरह से वो आपको देख रहे हैं उनको ऐसा लग रहा है कि अब आपको कोई फरक नहीं पड़ रहा अपनी ही position पर अपनी ही place पर आप बहुत खुश है यहां पर मुझे ऐसा लगता है कि वो आपका attitude आपकी energy ऐसी समझ रहे हैं कि पहले आप बहुत emotional होते थे लेकिन अचानक से ऐसा हुआ है या फिर यह transformation धीरे धीरे हुआ होगा कि आपने बहुत emotional होना बंद कर दिया है और थोड़ा सा आप थोड़ा आप practical तो नहीं कहूंगी लेकिन थोड़ा आप अपने आपको balance करके चल रहे हैं अपने emotions को भी अब balance करके चलते हैं ऐसे overflow नहीं होने देते हैं आप अपने emotions को इसलिए उन्हें लग रहा है कि आप confidence के साथ बैठे हुए हैं और अब आप कहीं भी किसी को भी chase नहीं कर रहे हैं you are not chasing anyone you are not needy बिल्कुल भी needy नहीं है बिल्कुल stable और calm energy में आप हैं तो वो ऐसा सोच रहे हैं viewers कि आप लगों के बीच यह जो disbalance आ गया था क्योंकि proper exchange नहीं था तो वो इस disbalance को खत्म करने के बा words लें क्योंना इस बार वो कोशिश करें और जो भी आप लोगों के बीच यह गैप आया है उसको फिल करने की कोशिश करें तो कल रात इस बार में जरूर सोच रहे थे कि proper give and take होना चाहिए अगर अब आपको कोई फरक नहीं पढ़ रहा है तो उन्हें कोशिश करके देखनी चाहिए कि सब कुछ ठीक हो सकता है क्या अभी भी क्योंकि उस समय जब आप कोशिश कर रहे थे उस समय आपके person बहुत जादा कोशिश नहीं कर रहे थे या बहुत जादा efforts नहीं ले रहे थे अब लगता है कि efforts लेने के लिए ready हो रहे हैं लेकिन एक दम से यह मत सोचेगा कि apology यानि की माफी मिल जाएगी या एक दम से कोई प्यार का confession हो जाएगा नहीं यहाँ पर page of cups का card है यह आपकी तरफ आएंगे लेकिन बहुत intense approach के साथ नहीं simple, normal, general, basic बाते करेंगे और येस आपके साथ धीरे-धीरे communication बढ़ाने की कोशिश कर सकते हैं जैसे आप से पूछ ल रहे हैं और क्या हो रहा है, general बाते करके बातों को शुरू करना और धीरे-धीरे आपके साथ बाते करने की कोशिश करना, तो मुझे लगता है यह small steps लेने वाले हैं, yeah, that's what I can say, कि यह small steps लेने वाले हैं, कोई बहुत बड़ी expectation अगर है, ऐसा नहीं है, कोई बहुत बड़ा step और decision यहाँ पर नहीं ले रहे हैं, यह जो भी आप लोगों के बीच, जो भी disbalance create हुआ है, उसको ठीक करने के लिए, यह action लेना, steps लेना, small steps लेना, शुरू कर सकते हैं, तो यह कल रात भी ही सोच रहे थे, कि इन्हें आपको approach करना चाहिए, आप में से कुछ लोग ऐसे हो सक सकते हैं, जैने कल रात ही इनका message या call receive हुआ होगा, 20% लोग, लेकिन बाकी लोगों को यह नहीं, नहीं नहीं होने किया होगा call या message, यानि कि बाकी जो 80% लोग हैं, उनको receive नहीं हुआ, लेकिन आपके person ने ऐसा सोचा हो सकता है, कि क्यों ना, मैं try करूं, लेकिन फिर भी, यह यह कोशिश है, वो भी ऐसी ही है, light, यानि कि small steps लेने हैं, धीरे-धीरे कोशिश करनी हैं, एक दम से कुछ नहीं होने वाला है, balance भी situation में आएगा, six of pentacles का card वापस, आप दोनों के बीच proper equal balance बना रहेगा, equal gestures, equal efforts, equal communication दोनों तरफ से, तो ऐसा balance वापस create हो सकता है, viewers आप एक self love की, एक stable, एक strong position में हैं, उनको ऐसा लगता है, आपको इसी energy में रहना भी चाहिए, मुझे लगता है, जितना जादा आप stability की energy में रहेंगे, viewers, जितना जादा अपनी self respect में operate करेंगे, उतना ही जादा ये आपकी तरफ action लेने के लिए, आपकी तरफ move करने के लिए और जादा attract होंगे, और जादा एक pull feel करेंगे, क्योंकि यहाँ पर मुझे ऐसा लगता है, viewers की, यह आपकी तरफ बढ़ने के लिए ready हो रहे हैं, ऐसा लगता है, mentally अपने आपको प्रिपेर कर रहे हैं, mentally प्रिपेर कर रहे हैं अपने आपको कि उन्हें आपकी तरफ action लेना है, आपकी तरफ move करना है, मुझे लगता है यहाँ किसी तरह का difference है, मुझे ऐसा लगता है कि यह religious differences हो सकते हैं, आप लोगों का religion अलग हो सकता है, caste अलग हो सकता है, यह हो सकता है कि आप लोगों का family background अलग-अलग है, कुछ डिफ्रेंस हैं आपके education qualification में में हो सकते हैं lifestyle बहुत अलग हो सकता हैं कुछ भी। लेकिं सबसे ज़्यादा मुझे लग रहे कि paar दिफ्रेंस भी हो सकता हैं। लेकिन हाँ सबके लिए अलग अलग कर रहे हैं और कल रात भी इन्होंने ऐसा ही पुल फील किया है ऐसा ही भाव इनको महसूस हुआ है कि ये stability लाने की कोशिश कर सकते हैं आप दोनों के बीच जो balance खत्म हो गया है जो equal give and take खत्म हुआ है या कम हुआ है उसे वापस create करने की कोशिश कर सकते हैं यहाँ moon का card है यह जितने भी practical है जितने भी logical है rational है अपनी सोच में और अपनी approach में यहाँ पर ऐसा लगता है कि अब थोड़ा ये emotions की तरफ ज़्यादा जा रहे हैं their emotions are running high ऐसा लगता है कि अब इनके emotions बहुत intense हो गए हैं आपके लिए जो कि पहले नहीं थे energies, emotions आपके लिए हो सकता है पहले light थे लेकिन अब intense हो गए है यहाँ पर moon का card emotions को बता रहे हैं कहीं ना कहीं इन्होंने अपने emotions को बहुत control करने की suppress करने की भी कोशिश की है कल रात ही कल रात के लिए ही कहूंगी कि जतने ज़्यादा emotions इनके high हो रहे थे उतने ही ज़्यादा इन्होंने emotions को control करने की भी कोशिश की है बट at the end यह control नहीं कर पाए है और बहुत ज़्यादा emotional हो गए है तो आप में से कुछ लगों के person ऐसे हो सकते हैं बहुत उदास रहे हैं कल रात के वक्त यह हो सकता है किसी की आखे भी नम हो गई हो possible है ठीक है चलिए मैं यहाँ पर और देखते हूं क्या messages है मुझे लगता है viewers के शुरुवात यह small steps के साथ करेंगे लेकिन यह रिष्टा long term चलने वाला है future में जाके later on आपको एक commitment इन से मिलेगा एक solid offer इन से मिलेगा लेकिन small steps से शुरुवात होगी और time लगेगा यह time taking होगा और time taking है यह मैं आपको पहली बोल रही हूं यहाँ पर ठीक है मुझे ऐसा भी लग रहा है viewers यहाँ पर कि वो बहुत जादा इस बारे में सोच रहे थे कल रात बहुत जादा deep thinking कर रहे थे बहुत जादा सोच विचार में थे कि कैसे वो आप लोगों के बीच याँ आप दोनों के बीच एक balance maintain करेंगे दोबारा कैसे आप दोनों के बीच वो फिर से एक equal given take start करेंगे कैसे यह जो emotional gap आ गया है आप लोगों के बीच या physical gap है कैसा भी gap है लेकिन आप लोगों के बीच एक gap आ गया है उसे कैसे दूर करेंगे तो मुझे लगता है कि बहुत जादा सोच विचार कर रहे थे इस बारे में काल थे यह? मझे लगता है वीवरिज के आप से बात करनी है और बोगत जादा पाशन फील कर रहे हैं यह आपके लिए इस बात करनी है इन्होंने आपके लिए बहुत ज़्यादा passion feel किया है, बहुत ज़्यादा attraction feel किया है, fire like energy यहाँ पर दिख रही है, fire like passion दिख रहा है, तो इन्हें आप से बात करनी थी और बात करनी के लिए भी उतने ही passionate थे, बहुत passionate और आपके तरफ attraction feel हो रहा था, तो वो भी दर्शाता है passion को कितना ज़्यादा attraction है, तो viewers yes, यहाँ पर यह जो लेक्ती है, यह जितना, देखे मुझे लग रहा है, आपके transformation का नतीजा है, यानि कि आपने जितना self love किया है, या आप जितना self respect में रहे हैं, जितना अपने respect को, अपने dignity को maintain किया है, और बिल्कुल भी needy नहीं रहे, ब बदलाव लाए हैं, कि आपने emotions को balance करना सीखा है, तो जितना ज़्यादा आप self love के energy और self respect के energy में रहे रहे हैं, उतना ही ज़्यादा इनका attraction और passion बढ़ रहा है, यह आपकी तरफ आने के लिए सोच रहे थे, क्योंकि इन्हें एक नई शुरुवात करनी है, पुरानी बातो को बुला के, तो यहां पर फूल का कार्ड ऐसा लगता है, यह फूल का कार्ड चारिट को clarify करता है, ऐसा लगता है, कि जैसे यह आपकी तरफ बढ़ना चाहते हैं, आपकी तरफ move करना चाहते हैं, और आपकी तरफ move करके उन्हें आपके साथ एक नई शुरुवात करनी है, यानि कि यह आप से भी expect कर रहे हैं, कि आप इनकी पुरानी गलतियों को, या पहले जो भी आप लगो के बीच emotional gap आया है, या communication gap आया है, या किसी प्रकार का disbalance create हुआ है, जो भी आप लगो के बीच हुआ है, यह expect कर रहे हैं, कि आप उसे माफ करेंगे, और एक new beginning करना चाहे और यह भी ऐसा ही चाहते हैं, कि आपके साथ एक new beginning करें, सब कुछ शुरू से शुरू करना चाहते हैं, एक नए सिरे से शुरू करना चाहते हैं, new journey start करना चाहते हैं, आप ही के साथ, और पुरानी चीज़ों को बुला के, yes, so they want to, they want to be with you, they want another chance with you, इन्हें एक मौका और च चाहिए, ऐसा लगता है, जिसे दोड़ कर आना चाहते हैं, और एक नई शुरूआत के लिए बहुत excited हैं, कि अब सब कुछ ठीक हो जाएगा, everything will be fine, we will be together again, ऐसा कुछ इनका भाव है कल रात का, बहुत कुछ छुपा रहे हो सकते हैं ये, अपने emotions को लेकर, जो currently ये emotions feel कर रहे हैं, ये किसी को बता नहीं रहे होंगे, चुकि यहाँ पर hidden emotions भी हैं, देख लेजे, page of cups का card आ गया है, page of cups नहीं, five of cups, page of cups का card तो already यहाँ पर है, five of cups का card आ गया है, और ये moon card को clarify करता है, मैंने आपसे कहा था कि, अकल रात बहुत emotional हो गए, और उदास रहे होंगे, और हो सकता है, इनकी आँखें भी नम हो गई हों, क्योंकि यहाँ पर ऐसा लग रहा है, moon का card बता रहा है कि बहुत ज़्यादा emotions में डूब गया है, तो दर्शाता है कि वो कितने emotional हो गई viewers अब आपके लिए, और five of cups का card दर्शाता है, कि उनको ऐसा महसूस हूआ जैसे उनका दिल तूट गया हो, और heartbreak वाली feeling जो होती है, they're feeling that and they were feeling that, ऐसा ही महसूस कर रहे थे, जैसे heartbroken, और जैसे उनका प्यार उनसे दूर हो गया है, और सब कुछ कुछ हो गया है, कुछ यहां बहुत ही emotionally बहुत exhausted feel कर रहे थे यह कल रात heartbreak की energy है और उस दर्द को छुपा भी रहे हैं वैंने कहा है यहां पर hidden emotions है यह उस दर्द को छुपा भी रहे हैं ऐसा लगता है yeah they are hiding their pain हो सकता है viewers कि कल रात रुए है या आप हो सकते हैं आप क्या आसु आए हैं लेकिन energy थोड़ी sad है थोड़ी emotional है यहां passion है attraction है पर यह भी दर्शाता है उन्ही emotions को यह आए चलिए देखते हैं कि आपको क्या कहना चाहते हैं यह क्या कहना चाहते थे कल रात okay let's see we have two cards first पहला कार्ड कहता है I can't forget you मैं आपको भूल नहीं सकता I can't forget you accept me the way I am मैं जैसा हूं मुझे वैसे ही अपना लीजे या जैसी मेरी situation है जैसी मेरी परिस्थिती है मुझे वैसे ही अपना लीजे please wait for me please मेरा इंतजार कीजिएगा क्योंकि यह आपकी तरफ आ रहे हैं और मैंने कहा small steps लेंगे क्योंकि इन्हें एक new beginning चाहिए आपके साथ do you miss me the way I miss you see do you miss me the way I miss you यह आपको पूछ रहे हैं क्या आप भी मुझे उतना ही miss करते हैं जतना मैं आपको करता हूं yes viewers this person is missing you and they missed you a lot yesterday night यह आई चले देखते हैं आपके और उनके नाम में क्या लेटर्स हो सकते हैं H A W U G O E R D L M X H A W U G O E R D L M X viewers यह कुछ लेटर्स हैं जो आपके या उनके नाम में हो सकते हैं I hope your reading आपके लिए helpful रही है, relatable रही है, अगर इस reading ने आपको थोड़ा भी guide किया है, तो वीडियो को like जरूर करें, comment करके जरूर बताएं, subscribe करें, dream tarot channel को और बन जाएं dream tarot family का हिस्सा, bell icon को जरूर प्रेस करें, ताकि जब भी मैं को वीडियो लेकर रहा हूँ, सबसे पहले वो आप तक पहुच सके, ओके viewers, और इस बात का ध्यान रखेगा, कि मैं personal readings नहीं देती हूँ, तो comments में दिये हुए, किसी भी contact detail का विश्वास न करें, चली फिर मिलते हैं अगली reading में, तब तक के लिए, bye-bye family, bye-bye angels, love you all, bye-bye, take care.